नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, भविष्य की एक ऐसी लड़ाई जिसमें इंसान एलियन से हार रहा होता है और एलियन दुनिया पर कब्जा कर रहे होते हैं। ऐसे में इंसान कैसे अपने लोगों को और अपनी दुनिया को एलियन से बचाता है, ये मूवी आपको बखूबी दिखाती है। और जिस तरह से मूवी को बनाया गया है, आपको ये मूवी ज़रूर पसंद आएगी। दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग दिसंबर 2022 से शुरू होती है, जहाँ हमें डैन के बारे में बताया जाता है, जो एक आर्मी पर्सन होता है। और कुछ समय आर्मी रिसर्च लैब में काम करने के बाद कैलिफ़ोर्निया के हाई स्कूल में बायोलॉजी पढ़ाने का काम करता है और अपने घर की क्रिसमस पार्टी एंजॉय करता है। और वहीं वो अपने पिता का क्रिसमस कार्ड देखता है, जो उन्होंने डैन की बेटी के लिए भेजा होता है। लेकिन डैन उसे गुस्से में घर से बाहर फेंक देता है और बाहर आकर एक नई जॉब के लिए इंटरव्यू देता है, लेकिन वो जॉब उसे नहीं मिलती, जिससे गुस्सा होने के बाद वो घर के अंदर चला जाता है और फैमिली के साथ फुटबॉल मैच देखता है। और वहीं उसकी बेटी उसे बताती है कि वो भी उनकी तरह साइंस में अच्छा बनना चाहती है। और तभी हम देखते हैं कि स्टेडियम में कुछ बिजली चमकती है और कुछ लोग हथियार लेकर वहाँ आ जाते हैं। और उन्हीं में से एक लड़की सभी को बताती है कि वो लोग भविष्य से आए हैं, जहाँ उनकी लड़ाई एलियन के साथ चल रही है, जिसे वे हार रहे हैं। और अगर उन्होंने उनकी मदद नहीं की तो इंसान दुनिया से गायब हो जाएगा और उनके पास सिर्फ़ बारह महीने हैं और वो सबसे इस लड़ाई में सम्मिलित होने के लिए कहती है, जिससे पूरी दुनिया में हड़कंप मच जाता है और बहुत से सैनिकों को वहाँ भेजा जाता है, लेकिन बहुत कम सैनिक वहाँ से वापस आते हैं, जिससे सरकार सभी नागरिकों को युद्ध में भर्ती करने को कहती है और विश्व के सभी देश इस बात पर सहमत हो जाते हैं और गए हुए लोगों में आधे से कम लोग ही बचकर वापस आते हैं, जिससे लोग सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते हैं और सरकार भी भविष्य को बचाने की कोशिश में लग जाती है। और वहीं डैन की बेटी भी एक बुरा सपना देखती है, जिससे वो लोग उसे समझाते हैं। और अगले दिन डैन अपनी क्लास में जाता है, जहाँ एक लड़का मार्टिन हमेशा उससे ज्वालामुखी के बारे में पूछता है और उन्हें बताता है कि सरकार उनके घर के बहुत से लोगों को पकड़कर लड़ाई में ले गई है। और वहीं सब लोग उसे बताते हैं कि तीस साल बाद उनकी दुनिया खत्म होने जा रही है, इसलिए पढ़ाई करने में उन्हें कोई फ़ायदा नहीं है। और तभी उसके मोबाइल पर एक कॉल आता है और उसे आर्मी हेडक्वार्टर में बुलाया जाता है, जहाँ लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे होते हैं और वो लोग डैन के कुछ टेस्ट लेते हैं जिसमें वो पास हो जाता है और वो उसे बताते हैं कि उसे भविष्य की जंग के लिए चुन लिया गया है, क्योंकि भविष्य के अनुसार वो सात साल बाद 2030 में मर जाएगा।
और वो लोग एक डिवाइस उसके हाथ में बाँध देते हैं, जिससे वो भविष्य में जाकर वहाँ से आ सके और वो लोग उसे ट्रैक कर सके और कि अगर वो मर जाता है तो उसकी फैमिली को 10 लाख डॉलर मिलेंगे। और अगर वो उस डिवाइस को उतारता है या भागने की कोशिश करता है तो वो उसकी फैमिली को पकड़कर वहाँ भेज देंगे और वो लोग उसे 24 घंटे का समय देते हैं, जिससे वो अपने काम करके वापस आ सके। और वहीं उसकी बीवी उन लोगों से बात कर रही होती है, जो उस जंग से बचकर सात दिन बाद वापस आए होते हैं। और वहीं डैन आकर उसे अपना डिवाइस दिखाता है, जिससे वो उसे बताती है कि सिर्फ़ तीस प्रतिशत लोग ही वहाँ से वापस आते हैं और वो उसे वहाँ से भागने की कहती है और अपने पिता के पास जाकर उस डिवाइस को खुलवाने की कहती है, जिससे वो उनके पास जाने को मना करता है, लेकिन अपनी फैमिली की खातिर वहाँ चला जाता है और अपने पिता से मिलता है, जो सरकार विरोधी होते हैं और उनसे छुपे हुए होते हैं। और जैसे ही वो उसका डिवाइस देखते हैं, उसे खोलने लगते हैं, लेकिन डैन उनसे बहुत गुस्से में बात करके कुछ कह देता है, जिससे वो बुरा मान जाते हैं। और डैन उन्हें बताता है कि उन्होंने उसकी कभी मदद नहीं की और ना ही उसकी माँ का ख्याल रखा। और वो उसे बताते हैं कि वियतनाम में लड़ाई के बाद उसका उन पर इतना असर था कि वो उससे बाहर नहीं निकल सके और इसलिए उन्हें उनसे दूर जाना पड़ा और डैन उन्हें कोस कर वहाँ से चला जाता है। और जब उसकी बीवी उसके हाथ में वो डिवाइस देखती है तो वो घबरा जाती है और डैन उसे बताता है कि दुनिया को बचाने के लिए उसका इस जंग में जाना ज़रूरी है और वो इस जंग से बचकर ज़िंदा वापस आ जाएगा और वो जाकर अपनी बेटी को एक जगह जाने के बारे में बताता है, जिससे उसकी बेटी सब समझ जाती है और वो उसे समझाकर वहाँ से चला जाता है। और वहाँ पहुंचकर लेफ्टिनेंट हर्ट सभी को सात दिन की ट्रेनिंग के बारे में बताती है और उन्हें बताती है कि उन्हें एलियन के गले और पेट पर गोली मारनी है, जिससे उन्हें मारा जा सके और उन सब लोगों को सात दिन के लिए भविष्य की जंग पर भेजा जाएगा। और यदि सात दिन बाद कोई ज़िंदा बचता है तो वो उनकी डिवाइस की मदद से उन्हें वापस बुला लेंगे और वो उनकी टीम के नाम उनके डिवाइस में भेज देते हैं, जिसमें चार्ली डैन की टीम में होता है। और वहीं हमें डोरियन को दिखाया जाता है, जो उस लड़ाई में तीसरी बार जा रहा होता है। और उसके बाद चार्ली डैन को अपने बारे में बताता है, जो साइंस और एटमॉस्फेयर डिपार्टमेंट में एक डॉक्टर होता है। और हार्ट सबको बताती है कि उन्हें जैम्पलिंग डिवाइस की मदद से भविष्य में भेजा जाएगा, जो भविष्य की दुनिया में समुद्र के किनारे लगा होता है और उसी की मदद से लोगों को भविष्य में भेज सकते हैं और वापस भी ला सकते हैं। और उसके बाद जब वो आराम कर रहे होते हैं, तभी एक अलार्म बज जाता है और हार्ट सभी को मिशन पर जाने को कहती है, जिससे डैन उन्हें बताता है कि उनका मिशन छह दिन बाद है, लेकिन हार्ट उन्हें बताती है कि उनकी एक रिसर्च लैब पर हमला हुआ है और अगर ये लैब बर्बाद हो गई तो वो जंग हार जाएँगे और जैम्पलिंग की मदद से उन्हें भविष्य में भेजा जाता है और वहीं जैम्पलिंग डिवाइस ठीक से काम नहीं करता, जिससे बहुत से लोग गलत लैंडिंग की वजह से मारे जाते हैं। लेकिन डैन और डोरियन की टीम सेफली लैंड हो जाती है और हम देखते हैं कि एलियन ने पूरी दुनिया को तबाह कर दिया होता है और उनके पहुँचने पर भविष्य की कर्नल मूरी उनसे संपर्क करती है, जिससे डैन उनकी बात का जवाब देता है और कर्नल उन्हें बताती है कि एलियन ने पूरे शहर पर कब्जा कर लिया है, जिससे उन्हें पूरे शहर को उड़ाना पड़ेगा। और बमबारी करने से पहले वो डैन की टीम को, उनकी रिसर्च टीम को लैब से निकालने की ज़िम्मेदारी देती है, जिससे ये लोग वहाँ जाने लगते हैं। और वहीं डोरियन एलियन के नाखून को निशानी के तौर पर रखता है और डैन देखता है कि रिसर्च टीम मरी हुई होती है, जिससे कर्नल उसे वहाँ से दवाइयों के कुछ सैंपल लाने को कहती है और सैंपल को लाने के बाद वो पीछे के रास्ते से बाहर निकलने लगते हैं और वहीं वो लोग एलियन को देखते हैं जो उनकी तरफ़ उन्हें मारने आ रहे होते हैं, जिससे ये लोग उन्हें गोली मारना शुरू कर देते हैं और उनसे बचकर बचाव टीम की ओर भागने लगते हैं और एलियन भी इन पर अपनी पूंछ से डंक मारना शुरू कर देते हैं, जिससे इनके बहुत से साथी मारे जाते हैं और डैन एक कुल्हाड़ी लेकर उस पर वार करता है, जिससे डोरियन उसे मार देता है। और जैसे ही बचाव दल इनकी ओर आ रहा होता है कि कुछ एलियन आकर उन पर अटैक करके उन्हें मार देते हैं, जिससे कर्नल उन्हें उस जगह से बाहर निकलने को कहती है, क्योंकि बमबारी शुरू होने वाली होती है। और ये लोग एलियन से लड़ते हैं, लेकिन वो संख्या में बहुत होते हैं, जिससे इनके कुछ लोग वहीं रुककर उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, जिससे वो शहर से बाहर जा सके। और वहीं चार्ली टनल में गिर जाता है, जिससे डोरियन डेन को वहाँ से निकलने को कहता है, लेकिन वो उसे बचाने चला जाता है, जिससे डोरियन के लोग वहाँ मारे जाते हैं। और बम गिरने से पहले ये लोग शहर से भाग जाते हैं, लेकिन बम की वजह से बेहोश हो जाते हैं, जिससे रेस्क्यू टीम आकर उन्हें आर्मी कैंप में ले जाती है। और डैन देखता है कि चार्ली और डोरियन तो ज़िंदा होते हैं, लेकिन बाकी सब लोग मारे जाते हैं, जिससे डोरियन उस पर गुस्सा होता है और उसे बताता है कि उसे कैंसर है, जिस वजह से वो सिर्फ़ छह महीने ही ज़िंदा रह पाएगा। इसलिए वो आखिरी समय में देश को बचाते हुए मरना चाहता है और डैन उसे बताता है कि टीम को बचाना उसकी पहली ज़िम्मेदारी है और वो जाकर कर्नल मूरी से मिलता है, जो उसके मिशन के लिए उसे शुक्रिया कहती है। और वहीं डैन को पता चलता है कि कर्नल मूरी उसकी बेटी होती है, जिसने उसके पिता की तरह साइंस लिया होता है और टास्क फोर्स लैब की शुरुआत की होती है और डैन उसे गले लगाता है, लेकिन वहाँ कर्नल होने की वजह से वो मना कर देती है और मूरी उसे बताती है कि उसने एक मिशन की वजह से उन्हें यहाँ बुलाया है, ना कि पिता होने की वजह से।
और समय आने पर उन्हें बता देगी और वो उन्हें मादा एलियन के बारे में बताती है, जो बहुत गुस्सैल और ज़मीन के अंदर रहकर अंडे देती है और जिसकी सुरक्षा नर एलियन करते हैं और उन्हें बताती है कि उन्होंने जो जहर तैयार किया है उससे नर एलियन तो मर जाते हैं, लेकिन मादा एलियन बच जाती है क्योंकि उनके जहर का असर उन पर नहीं होता है, जिससे कर्नल एक मादा एलियन को पकड़ने का प्लान बनाती है और डैन को इस मिशन में शामिल कर देती है और ये लोग उसे पकड़ने निकल पड़ते हैं। और वहीं रास्ते में मूरी उसे बताती है कि वो एलियन रूस की तरफ़ से आए थे और रूस को तबाह करने के बाद उन्होंने तीन साल के अंदर पूरी दुनिया पर कब्जा कर लिया होता है। और डैन उससे पूछता है कि मरने से पहले उसने कैसी ज़िंदगी जी होती है। और मूरी उसे बताती है कि उसने उन्हें मिशन के आने के बाद सिर्फ़ मरते हुए देखा होता है और उसे इस टॉपिक पर बात करने से मना कर देती है। और वहीं ये लोग वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ उन्होंने एक मादा एलियन को पकड़े होता है, लेकिन वो बहुत ताकतवर होती है जो इनके काबू में नहीं आ पाती और सबको मारना शुरू कर देती है। और हालात को देखते हुए मूरी वहाँ जाती है, लेकिन वो अपनी पूंछ से सबको डंक मारती है, जिससे मूरी उसकी पूंछ में गोली चलाती है और गुस्से में वो मूरी को मारने आती है। और वहीं और भी एलियन उसकी मदद करने को वहाँ आ जाते हैं, जिससे यह देखकर डैन मूरी को बचाने चला जाता है और उसकी पूंछ को बांधकर उसे पकड़ लेता है और पिंजरे में बंद कर देता है, जिससे एक हेलीकॉप्टर उसे वहाँ से ले जाता है। और यह देखकर बहुत से एलियन उनके पीछे बढ़ जाते हैं, जिससे मूरी और डैन उन्हें मारकर वहाँ से बीच की ओर भाग जाते हैं। और बीच पर आकर मूरी उस गुफा में आने के लिए उन पर गुस्सा होती है और डैन उसे बताता है कि उसे बचाने के लिए उसे उस गुफा में आना पड़ता है। और मूरी उन्हें बताती है कि जब उसे उनकी ज़रूरत थी, जब वो उनके साथ नहीं थे और आज उन्हें उनकी फ़िक्र है, जिससे डैन को कुछ समझ नहीं आता। और मूरी उन्हें बताती है कि भविष्य में युद्ध के आने के बाद वो उन्हें छोड़कर अकेले रहने लगते हैं और दो साल बाद उसकी माँ से तलाक ले लेते हैं और कुछ समय बाद उसके सोलहवें बर्थडे पर एक एक्सीडेंट में उसकी मृत्यु हो जाती है और यह सुनकर डैन को उसकी बात पर यकीन नहीं होता और वो उसे बताता है कि वो उससे प्यार करता है, लेकिन मोरी उस पर गुस्सा होती है और उसे बताती है कि वो हमेशा से उनके साथ समय बिताना चाहती थी और ये लोग अपने कैंप आ जाते हैं, जहाँ उन्होंने उस मादा एलियन को बेहोश करके रखा होता है और मूरी उसके डीएनए से डोज बनाने की कोशिश करती है, जिससे उन्हें मारा जा सके और डैन से मदद लेती है और ये हज़ारों टेस्ट करते हैं जिससे डोज को बनाया जा सके। और वहीं डैन उसे बताता है कि उसे उस पर गर्व है और वो उसे आराम करने को कहता है, लेकिन मूरी मना कर देती है और डैन उससे वो मकसद पूछता है जिसके लिए वो उसे यहाँ लाई होती है और मूरी उसे बताती है कि उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो एक बड़ी मात्रा में उसे बनाकर सब एलियन को मार सके।
और वो उस डोज को उसे अपनी दुनिया में ले जाने के लिए कहती है, जिससे वो भविष्य से आए हुए खतरे को रोक सके। लेकिन डैन उसे बताता है कि वो उसे यहाँ मरने के लिए नहीं छोड़ेगा, लेकिन उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता, जिससे डैन उसे बताता है कि वो वहाँ डोज पहुँचाने के बाद उसे लेने ज़रूर आएगा और वहीं वो डोज बनकर तैयार हो जाता है, जिससे वो मादा एलियन उसे देख लेती है और चिल्लाकर सभी एलियन को बुला लेती है, जिससे वो सुरक्षा घेरा तोड़कर अंदर आ जाते हैं और डोज को बचाने के लिए वो वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर तरफ़ एलियन होते हैं, जिससे वो इंजन रूम में हेलीकॉप्टर तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। और वहीं वो मादा एलियन भी आज़ाद होकर उनके पीछे चली जाती है और वो एलियन से बचते हुए आगे बढ़ते हैं और उन्हें मारना शुरू कर देते हैं। जैसे ही पहुँचने वाले होते हैं कि मादा एलियन आकर उस पर डंक मार देती है, जिससे वो गिर जाती है और डैन उसे ले जाने की कोशिश करता है और वहीं वो प्लेन भी क्रैश हो जाता है, जिससे उनके बचने के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और मूरी उनसे अपने बुरी बर्ताव के लिए माफ़ी मांगती है और डैन उसे बताता है कि वो उसे बचा लेगा और दोनों साथ में निकलेंगे, लेकिन मूरी उन्हें बताती है कि उन्हें वहाँ जाकर इस तबाही को रोकना होगा और तभी वो मादा एलियन आकर मूरी को अपने साथ खींच लेती है, जिससे डैन उसे पकड़ लेता है और वो डैन का हाथ छोड़कर उसे अपने साथ लेकर मर जाती है, जिससे डैन उसे बचाने कूद जाता है और सात दिन पूरे होने की वजह से वापस अपनी दुनिया में आ जाता है और बेहोश हो जाता है और जैसे ही होश में आता है, उन्हें वो डोज दे देता है और उन्हें वो डोज बड़ी मात्रा में बनाकर भविष्य में भेजने को कहता है। लेकिन वो उसे बताते हैं कि उनका भविष्य से संपर्क टूट गया है, जिससे डैन अपनी बेटी को याद करके दुखी होता है। और हम देखते हैं कि चार्ली और डोरियन भी ज़िंदा होते हैं और वो अपने घर वापस चला जाता है, जहाँ वो अपनी बीवी और बेटी को देखकर खुश होता है और रात में अपनी बेटी के पास ही बैठता है और अपनी बीवी को बताता है कि उसने भविष्य में उसे देखा होता है, लेकिन उसे बचा नहीं पाता और उसकी बीवी साथ में मिलकर उसे रास्ता ढूँढने को कहती है। और डैन उसे बताता है कि एलियन रूस से 1948 में यहाँ आए होते हैं, लेकिन उनका कोई निशान नहीं मिलता, जिससे वो उसे बताती है कि हो सकता है कि वो बहुत पहले ही यहीं हो और वो जाकर डोरियन से मिलता है और उसे अपनी टीम में शामिल होने को कहता है, जिससे अपनी बेटी को बचा सके और देश को बचाने के लिए वो मान जाता है, जिससे ये चार्ली के पास जाते हैं और वो उस बर्फीली जगह को देखता है जहाँ ज्वालामुखी की राख होती है, लेकिन उन्हें ये समझ नहीं आता। और डैन अपनी एक स्टूडेंट से इस बारे में पूछता है, जो उसे बताता है कि सालों पहले एक बहुत बड़ा ज्वालामुखी फटा होता है, जिसकी राख आधे देश में फैली होती है और डैन उनसे रूस में फैले उस राख की जगह के बारे में पूछता है, जिससे वो गूगल की मदद से उन्हें जगह बता देता है और हमें पता चलता है कि वो बर्फ़ के नीचे पहले से ही मौजूद होते हैं और जैसे ही बर्फ़ पिघल जाती है, वो वहाँ से बाहर आ जाते हैं और ये लोग जाकर डिफेंस चीफ से मिलते हैं और उन्हें उस जगह और एलियन के बारे में बताते हैं, जिससे वो उनकी बात पर यकीन नहीं करता और वहाँ से चला जाता है, जिससे डोरियन खुद वहाँ चलकर उन्हें मारने के लिए उनसे कहता है, लेकिन चार्ली उन्हें बताता है कि रूस ने बॉर्डर बंद कर दिया है, इसलिए उन्हें एक प्लेन और पायलट की ज़रूरत पड़ेगी और डैन अपने पिता के यहाँ जाकर उनसे मदद माँगता है और वो राज़ी हो जाते हैं। और वहीं मूरी की एक एम्प्लॉय उसे डोज लाकर दे देती है, जिससे वो उन्हें मार सके और ये लोग साथ में वहाँ के लिए रवाना हो जाते हैं और वहाँ पहुंचकर ये लोग उन्हें ढूँढने के काम में लग जाते हैं, लेकिन इन्हें बर्फ़ के अलावा कुछ नहीं मिलता, जिससे डैन एक जगह मैग्नेटिक फ़ील्ड को महसूस करता है और ये लोग वहाँ माइंस लगाकर उस जगह को उड़ाते हैं और उस जगह के अंदर जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ एक स्पेसशिप होता है और डैन उन सबको वहीं मारने की बात अपनी टीम को बताता है, जिससे एलियन का नामो निशान हमेशा के लिए मिट जाए और तबाही ना हो सके। और कुछ लोगों को बाहर छोड़कर वो अंदर चले जाते हैं और इन्हें पता चलता है कि गलती से एक्सीडेंटली उनका स्पेसशिप वहाँ आ गया होता है और ये लोग बहुत से एलियन को वहाँ देखते हैं और उस डोज को उनमें लगाना शुरू कर देते हैं, जिससे वो ज़ोर से आवाज़ निकालते हुए मर जाते हैं और वहीं और एलियन भी बाहर आने लगते हैं, जिससे वो उन्हें डोज देते हैं, लेकिन कुछ एलियन वहाँ से भाग जाते हैं, जिससे वो अपने पिता को ये बात बताता है जो बाहर खड़े होते हैं और वो डैन को वहाँ से बाहर निकाल देते हैं, जिससे उन एलियन को मारा जा सके और वहीं वो लोग एलियन को मारते हैं और देखते हैं कि वहाँ एलियन की पूरी फौज होती है, जिससे डोरियन और उनके लोग बम से पूरी शिप को उड़ा देते हैं और खुद भी मर जाते हैं। और वही डैन के पिता डैन को बताते हैं कि एक मादा एलियन वहाँ से भाग गई होती है, जिससे डैन और उसके पिता उसके पीछे जाते हैं और उसे पकड़कर उसके पिता उस पर गोली चलाना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो बहुत गुस्से में होती है, जिससे उसे ज़्यादा असर नहीं होता है और वो ढंग से उन पर हमला करती है और बर्फ़ की वजह से भागकर उन पर हमला कर देती है और अपने डंग से डैन को घायल कर देती है और डैन भी चाकू से उसका मुँह फाड़ देता है और उसकी पूंछ में दवा लगा देता है, जिससे वो पूंछ काट देती है।
और जैसे ही डैन को मारती है, उसे बचाने के लिए उसके पिता खुद को मारकर उसे बचाने की कोशिश करते हैं, जिससे डैन उसका गला काट देता है और डोज उसके मुँह में डाल देता है, जिससे वो मर जाती है और पहाड़ से टकराकर नीचे गिर जाती है और चार्ली भी वहाँ आ जाता है और न्यूज़ में ये बात फैल जाती है, जिससे वो डिफेंस कमांडर भी सारा क्रेडिट अपने ऊपर ले लेता है और डैन और उसके पिता घर वापस आते हैं, जहाँ वो अपनी बच्ची को अपने पिता से मिलवाता है और ये क्लासिक मूवी यहीं खत्म हो जाती है। दोस्तों 2021 में रिलीज़ हुई इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग 6.7 है और इस मूवी का बजट 200 मिलियन डॉलर है। अगर इंडियन रुपीस में देखें तो 7000 करोड़ रुपए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर लौटूँगा एक नई मूवी की एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।